आज मैं आपको दिखाने जाह रही हूं एक बड़ा इसी तरीका ड्रॉइंग करने का वा यूजिंग शेप्स हम शेप्स को यूज करके कैसे ड्रॉइंग कर सकते हैं वह हम देखेंगे आज एक दुर का मया की ड्रॉइंग बना के तो चलिए इस इंटरस्टिंग वीडियो को स सबसे पहले मुझे दिख रही है मेरी ड्रॉइंग में एक ब्यूटिफुल सा सरकल शेप तो मैं एक शरकल बना देती हूं रॉफ सरकल जिसको मैं कोँगी एक रॉफ सरकल बना दूंगी उसके उपर एक कर्व लाइन ड्रॉप कर दोंगी जो की और नीचे भी एक कर्व अगर आपको यह अच्छा लगे तो आप दुर्चा कर देख रहा है तो मैं वह शेप उसको दे रहती हूं अब मैं उसको जैसी शेप है हमें देनी है वैसी मैं उसको दूंगी और जो भी हमारा बच रहा है मीन्स की हमने जो रफ सरकल ड्रॉप कर रहा तो उसको मैं रफ कर क्योंकि मुझे बनाना एक सुन्दर सा रॉफ ली फेस तो देखिए कैसे मैं बना रही हूं एक सुन्दर से फेस को यह फेसा दुर्गा मिया को और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप दिसको ट्राइक करिएगा देखिये तो देखिए उपर जो मैंने कौर स अब मुझे यह सुनाने तो मुझे यहां पर उसी ओवल टाइप का शेव दिखा तो मैंने दो ओवल सुना ली साथ में ताकि यह को शेव जो है सेम रहे ना एक बड़ा हो जाए ना एक छोटा हो जाए बाद में वह अपना पैजस्ट हो जाएगा अब मैं उसको यह की शेव फिर देरियू जी और जो रफ बचा उसको मैंने रेस कर दिया अब उसके अंदर मैं डीटेयल से डिकर दें कर दें के मारा एक यहार्स हो जमें देख ता कैसा है आप देखिए गार जो भी रख बचेगा उसको मैं अपने आप रिएस कर दूंगी ताकि मेरी आईस की शेप आराम से आज आज़ा है और मेरी जुजगर मायार जो आईस है बहुत ही जाला सुन्दर बने तो देखिए मैं कैसे इसको शेप डेरी हूं और जो रख बच्रा इसक कि नूज बनाने के बहुत सुन्दर एक्ट्रक्टिव आइस तो हमें ऐसे करेंगे अब नोज बनाने के लिए एक वर्टिकल ओवल बनाया है अब उसको नूज की शेप दे रहे हूं ताकि वह अराम से इसली हमाई नूज बनाने में बहुत ज्यादा बैसा हो जाता है कोई कैसे भी बना देता है बट मुझे बिगकल परफेक्ट नोज चाहिए तो मैंने यह करा अब हम लिप्स बनाएंगे दुर्गा मईया के तो मैं प्रफेक्ट नूज की शेप ने थी ने थी मैंने थोड़ा सा अपर लिप कैसा होना चाहिए अब जाएंगे इस वह जो मुझे कोई शेप देने की ज़गी इस ने मैंने कोई शेप ने थी यह ज़िए अब आइस के अंदर मैं दो एक सरकल डौ कर दूं कि दो नोग अब मैं उपर के सुनाओंगी तो जैसे मैं ने पहले बनाई थी दो आइस वैस वैस बना सकते हो बट अब मैं शेप का यूज नहीं कर रही हूं क्योंकि यह से बताने क्ले था अब मैं नीचे चांद ताइप का बनाऊंगी कर्व लाइन चांद के सकते हैं और नीचे एक सर अब बात आती है दुर्गा मैया के एक सरकल दिख रहा है तो मैं नीचे एक सरकल बना दिया वो बिल्कुल सेम साइज कोने चाहिए उसके नीचे थोड़ा सा और बड़ा सरकल बना दिया है ताकि पार अच्छा दिखे और थोड़ से हैवी आवी टाइप के मैं सूट करें मै मैं नीचे छूटा सब्सक्राइब एक और छूटा सब्सक्राइब आपको दिख रहा है अब मैं नीचे पैटल स्टाइब की बनाऊंगे इसके मिन्स कि फ्लॉवर्स की जैसे पैटल होती है वैसे दोनों येरिंग्स पर आऊंगी ताकि एरिंग्स और ज्यादा एक्ट्रक्ट जो की सर्कल शेप की ही हम कह सकते हैं ठीक है तो हमारे एरिंग्स भी राइडी हो गई है ना में मेकिंग दूर्डर सॉट्र तो मैं दूर्गामाता के शोल्डर सुनारी हूं साथ में इसको ज्वैल्ली बना रही है कर्व लाइन कीचके तो जैसे मैंने उपर कर दी थी वैसी प्रभी तो आप देख सकते हैं हमाई जोल्री देखने में बहुत अच्छी लगई है एक और दो और और बनाया है ताकि वह और अच्छी लगई देखने में अब नीचे से मैंने बड़ी-बड़ी पैटल्स उनाई है तशकी फ्लावर्स में देखते हैं बड़ी-बड़ी अब थोड़े से हाफ सरकल्स ताकि यह और जादा अच्छा लगई अब मैं बना रही हूँ एक बड़ी से जोल्ली मैंने खीची है थोड़ी सी रॉफ टाइप की लाइन ताकि जोल्ली बन सके जो मैंने दोनों तरव कीची है अब मैं उनकी साड़ी को पूरा करोंगी थोड अब मैंने खीची है अब मैंने रॉफ लाइन कीची है ताकि ट्रिशूल की शोजी शेप आए तो मैंने बिल्कुल स्केल वगईरा किसी चीज का यूज ही नहीं रहा है मैंने रॉफ ली बनाई है हर चीज आप देख सकते हैं अब मैं अपने हातों से उसको सही कर रही हूँ बिल्कुल रॉफ ली अब शिशूल बनाया है तो मरिया की हात तो बनाना ही पड़ेंगे तो हम हात बनाना भी स्टार्ट करेंगे पहले हम अब सारी को पूरा कर लेती हो अब बनते हात अब मैं बनाऊंगी रॉफ क्यूब या फर क्यूब आप पुछ भी समझ लो या फिर आप स्क्वेर या रेक्टैंगल भी समझ लो मैं बनाऊंगी रॉफ जो भी आप समझ लो और उसको और अट्रक्टिव दिखाने कर एक लाइन कीच दी है और फोड़े से और मैंने स्क्वार्स त्याइब के रॉफ ली मेंस की राफ्न स्क्वेर्स रह फ्रक्टैंगल बनाया है रॉफ लाइंस कीचिह थी कि वह हैंन्ण बन जए और मैंने कुल्म लाएक यहाँन पर चार हैंड बनाया एक साइड में अब लू तीन बना लिए एक और मुझे बनान तक मैं सोची पहले मुकुट को पूरी गर लूँ अब है तो अब बना लिया अब नीचे तरीका से पेड निकाल लिया तो यह बना पड़े लिए जब भी हम रिया बनाता है तो एक तो हमारा चोटा बन जाता है और एक बड़ा बन जाता है तो इसमें प्रब्लम होती है इसलि सेम बन जाते हैं दोनों अब मैं हाफ सर्कल्स बनाओंगी जो कि उपर से बहुत अट्रक्टिव लगेंगे देखने में और जब इस प्रड्राइंग पर कलर हो जाएगा तब तो यह और ही जादा अट्रक्टिव लगेगे अब मुकुट बनाने के लिए मैं धेखे पें दगन उपर से पेंट अगंबना रहे है यह उपने सुनां मैं अट्रक्टिव दना ही इसके अजीफ ताइव का पेंटा नमना रई तो उसके अज़ीव टाईव का पेंटागन बना रही हैं जिसकी कर्प आजेस आओं जिसकी क ब्लाइब खीचेंगे ताकि मुग'T इत्रक्तिव लागे ताकर अब फिर से अंदर बॉप सारी जितने बन सकते होतने बन सख्षार करों भी केछों किपक्र नहींजहिऑ अब के केसे करें कि अब कृष्प पर हाफ लग उपर यह ayan साथ के साथ प्रजेंटेशन साथ के साथ बताती जाओं की तो बनाना और एजी रहे का प्रजेंटेशन आप फिर से करण गोड गोड़िया जो तो अब बनाया इसके चो अब उसके अंदर एक और अच्छ परण दिया रहे आपको बीजाइन अच्छी लगए ऐन्तड़ाने को देख देख नहीं करें आपको जो भी डिजाइन अच्छी लगए ज drin आप कर दिजेगा तफिंस दाइछ है मैंने लिजाइन इसे हो मेंने शेप सकती है पर अगर आपको और शेफ्स देखनी हैं तो आपका अलग अलग ताइप की शेफ्स दाल सकते हैं उपर से कुछ अजीब टाइप के पैंटागन्स बनाएंगे ताकि मुझे और जादा अट्रक्टिव लगे यह आपर डिपेंड करता है बना या ना बना है पर मुझे मुझे अट्रक्टिव बनाना है तो मैं तो उसमें एड़ करूंगी और उपर से थोड़ से कर्व लाइन्स तो मुझे तो हमारा रेड़ी हो चुका है बस अंदर उसकी डिटेल से अड़ करने बाद की रहा है वह आप अपरी मुझे से करें या फिर आप मेरा देख के करें बात कोई अलग नहीं है मुझे सुन्दा बनेगा आप बालों को बना मैं बनारी हो हाथ तो आप क्यूबॉर समझ लिजे क्यू समझ लीजे मुदस और मैं हैंट का बनाने ककर अब मैं एक लाइन की आंगः खी र하는 की को बना था यू करना था अब उनकी हैंगः व्यनकी हैंग थनिख रादने गया इससलेश को एक डिक अअग कीश न की एक भी हैंट्स कर से बनने हैं अब हमाई ड्राइंग में जत्ती भी डीटेल्स बचेते हैं कि कुछ रहा गया होता हम उसको पूरा कर लेता है कि ड्राइंग बिल्कुल डीटेल में होनी चाहिए ठीक है हर चीज देखनी चाहिए अब पूरी कुल में लाके हमाई ड्राइंग बनने ही बाली है तो इसे डीटेल साइट कर दूँ फिर देखते हैं हमाई ड्राइंग कैसी लग लिया कर दो हमाई अब जा बाली है कर देखते है हमाई लुड़ लिया कि नाव देखिए ड्राइंग कित्ती जादा सुन्दर लगी है डिटेल में लग रही है कलर हो जाएगा तो यह और जादा सुन्दर लेगी अगर ऐसे वीडियो पसंद आते तो देखते रहिएगा इंजल आलिश ब्लॉक्स थैंक यू तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कर दिजीगा थैंक यू सो मच की वाचिंग थैंक यू बाई